हेलो फ्रेंड वेलकम तू सिनेमा दिल से आयम सचिंत तो आज रिव्यू करेंगे अनेक का तो यार आज मैंने देखी अनेक पर आज मैं जब मूवी देखने गया तो ओडियंस एक भी नहीं है मतलब आयश्मान कुराना की पिचर पहले उनकी पिचर कितने लोग ओडियंस देखने लग जाते थे और आज जब मैं अनेक देखने गया तो ओडियंस ही बिल्कुल भी नहीं है ओडियंस चार-पांच गिंति के ओडियंस बैठे हैं वो भी अपने में लगे पड़े हैं क्यों हमें अच्छा देखने को मिल सकता है एक अच्छा टॉपिक देखने को मिल सकता है पर जब आज मूवी देखा तो ऐसा कुछ बता ही नहीं पाई यह लोग मूवी के अंदर बात करूंगा मूवी की कहानी की तो एक यह नौट इस्ट पर बनाई गई यह मूवी है जो मतलब दिखा ही नहीं बिल्कुल भी कहानी की बात करूं तो कहानी के कुछ प्रॉब्लम्स को दिखाना चीए था पर ऐसा कुछ भी नहीं दिखाए और कहानी इतनी स्लो चलती है यार मूवी इतनी बोरिंग हो जाती है दोनों बस्ट आफ में भी और सेकेंड आफ में इतनी बोरिं कि मतलब एक पल के लिए बहुत हदसी हो जाती है डायलोग सुन सुनके कि यार इतनी डायलोग बाजी सुनने को मिलती है जिसमें बहुत बंदा परिसानी हो जाता है बोर ही हो जाता एक तरीके से उसमें भी गिंती के एक आध डायलोग ही बहुत अच्छे लगे जो वो कहता है कि नौर्थ इंडिया एस्ट इंडिया या कौन सा किस तरीके से हम माल ले की हम इंडिया नहीं तो यह वाला डायलोग कुछ ज्यादा अच्छा लगा बाकी मूवी की बीजियम वगेरा बहुत अच्छे लगे प्रफॉर्मेंस की बात की जाए तो आयुश्मान कुराना उन्हे अच्छे से नहीं पाया है यहार मैं एक्षन की बात करूँ मूवी के अंदर प्रेलर देखा था तो हमने एक्षन देखने को मिला था मूवी के अंदर एक्षन है पर आयुश्मान को और खुराना को एक बिल्कुल एक्षन सीन दिया ही नहीं मलत एक एक एंड में जाके एक बंदूग पकड़के भाग रहे हैं तो एक एक्षन सीन तो देने चीए थे अच्छा खासा एक्षन सीन कौन कर रहे हैं जो साइड रोल वाले हैं वह एक्षन सीन कर रहे हैं तो आयुश्मान को क्यों नहीं दिया एक्षन बाकि जो भी साइड रोल्स वगेर के काम हैं उनके पर दोटे काम भी बहुत अच्छा है एक्षन सीन में गल्ती काहुरी एक लास्ट एक जब क्लाइमेक्स का सीन चल रहा है तो वहां पर एक सीन आयस्मान कर दिखा रहे हैं और जिसमें वह क्या करते हैं लड़िकी भी है जो बॉक्सिंग करती है एक उसका रोल दिखा रहे है ए मैं तो कुछ सर्प्राइज देखने को नहीं मिला मूवी के अंदर एक कश्मीर फाइल जैसी मूवी देखने को नहीं मिली जो की एक अच्छा कवापिक उठाया था इनोंने पर वह सब देखने को बिलकुल भी नहीं मिला प्रफॉर्मेंस ठीक है टॉपिक भी अच्छा था बट गड़बड कां हो गई स्क्रिप्ट पे स्क्रिप्ट थोड़ी अच्छी सी डिटेल में लिखे जाती बहुत सारे मुद्दे दिखाये जाते हैं मुद्दे तो दिखा दिये पर वह खुलके मुद्दा नहीं दिखा पाए और उनका एक हल नहीं बता पाए कि क्या होना है तो यार मुवी ओबरॉल जलब यार ट्रेलर से जितनी अच्छी लगे थी देखने के बाद उतनी अच्छी नहीं लगी मेरे को मैं इसको बिल्कुल इस्टार नहीं दे सकता क्योंकि बहुत उमीद थी इस मुवी से कि हां बहुत अच्छा देखने को मिलेगा कुछ मिला ही नहीं मुवी के अंदर बस एक टॉपिक पकड़ लिया कहानी चल रही है क्या मुद्दा उठा रहे है कुछ समझ में नहीं आ रहा एक बोरिंग फिलकुल बोरिंग कहानी कर दी इस टॉपिक को तो यार देख लो पर्स टे था और पहला सो तो और बिलकुल नहीं तो यार अब मुवी है कितने दिन चले गी आता तो कुछ पता नहीं सकता पर कल देखो बर्सो देखो संडे को देखो कि इस मूवी कितना चलती है पर मेरे को नहीं लगता कि चलेगी यह मूवी क्योंकि हाई नी स्क्रिप्ट में दम ही नहीं बिलकुल भी क्या देखने जाएग बाकि अगर आपने देखी हो अने एक मूवी तो मेरे को बताना जरूर कि आपको कैसी लगी मिलते हैं हम फिर अपने नेक्स्ट व्योडियो में टाटा